हेलो दोस्तों, एस आर इलेक्ट्रॉनिक चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम अपग्रेड करेंगे इस 9 वाट Led bulb को, जो LED RGB LED में आपको कन्वर्ट करके आरजीबी को अपग्रेड करके दिखाएंगे, जो कि बहुत ही अच्छा लुक देखने में मिलता है और आपको ये आसानी से आप अपग्रेड कर पाएंगे इस led के मदद से। देख सकते हैं इस तरह से जो ये led है, इसको हम किस तरह से अपग्रेड करेंगे इस led में। तो देखिए इस तरह से जो आपका सादा जो जलने वाला होता है Led bulb, तो इसमें हम किस तरह से RGB led को हम किस तरह से इसमें कन्वर्ट करके आप अपग्रेड कर पाएंगे इस Led bulb में। तो देखिए इसी तरह का ये Led bulb है, तो इसी को ही अपग्रेड करके दिखाएंगे, जो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा देखने में और आसानी से बना पाएंगे। तो देखिए led को आपको ओपन कर लेना है, इसका डिफ्यूज़र को। तो देख सकते हैं इस तरह से। और देखिए ये आपका ख़राब हुआ होगा एक S M D L E D तो भी चलेगा, अगर आपका ये अच्छा वाला है तो भी चलेगा। किसी एक S M D L E D को आपको बाहर निकालना पड़ेगा। अगर हमारा वीडियो पूरा देखते हैं तो आप आसानी से अपग्रेड करना सीख जाएंगे आसानी से। और चलिए आज आपको दिखाते हैं कि किस तरह से इसको अपग्रेड करके दिखाते हैं। तो देखिए ये हमारा एक जो कि इस तरह से ये ब्लिंकिंग कर रहा है, देख सकते हैं इस तरह से। तो देख सकते हैं इस तरह से अगर ख़राब है तो, तो भी चलेगा, अगर आपका ये अच्छा वाला है तो भी चल जाएगा। तो किसी भी एक led को आप अपग्रेड करना चाहते हैं तो आप इस तरह से कर सकेंगे, आपको देखते रहना है ध्यान से। तो देखिए सबसे पहले हम किसी एक led को आपको तोड़ देना है, किसी एक S M D L E D को आपको यहाँ से निकाल देना है। जैसा कि देख सकते हैं ये हमने एक S M D L E D को निकाल दिया इस तरह से। एक S M D L E D को आपको तोड़ देना है और इसमें देखिए आपका ये बड़ा वाला साइड है, ये आपका माइनस है, इस साइड जो छोटा वाला पॉइंट दिख रहा है ये हमारा प्लस पॉइंट है। तो इस प्लस पॉइंट और माइनस पॉइंट में देखिए हम किस तरह से led को असेंबल करेंगे ताकि ये हमारा देखने में आसानी से आरजीबी कलर अपग्रेड हो जाए। तो देखिए इस तरह का जो led हमने लिया है, देख सकते हैं ये फाइव एम एम का ये RGB led है। तो देखिए किसी भी एम सी पी सी बी में देखिएगा कि इसमें अगर आपका ये तीन सेमीकंडक्टर से चलने वाला है या फिर देख सकते हैं इस तरह से ये आपका तीन वोल्ट से चलता है या फिर छः वोल्ट या फिर आपका नौ वोल्ट से चलता है। तो देखिए एक, एक सेमीकंडक्टर में आपको क्या होता है, आपका तीन वोल्ट से चलने वाला होता है। तो देखिए दो सेमीकंडक्टर है तो आपको क्या होगा, आपका छः वोल्ट से चलने वाला होगा। अगर तीन सेमीकंडक्टर है तो आपका नौ वोल्ट से ऑपरेट होगा। तो क्या होगा, हमारे ये RGB LED हमारा तीन वोल्ट से ऑपरेट होता है, तो हमें इसमें क्या लगाना पड़ेगा, ये हमारा नौ वोल्ट से ऑपरेट होता है। तो नौ वोल्ट से एक S M D L E D operate होता है, तो हमें इसमें तीन led लगाना पड़ेगा ताकि ये हमारा नौ वोल्ट में ये कवर हो सके। तो देखिए इस तरह से हम आपको कनेक्शन करके दिखाते हैं। तो देखिए ये हमारा बड़ा वाला ये लेग है, ये हमारा प्लस है और ये छोटा वाला है आपका ये माइनस है। तो माइनस प्लस देखिए इस तरह से हम इसको करते हैं।
देख सकते हैं इस तरह से इसको सीरीज में करेंगे। तो देखिए एक का माइनस लेंगे, एक का प्लस लेंगे। तो देखिए इस तरह से इसको हम इस तरह से कनेक्शन कर लेते हैं। तो देखिए ये हमारा आरजीबी लाइट ये जल रहा है। तो इसी तरह से हम इसको सीरीज में कनेक्शन किए हैं। तो देख सकते हैं ये हमारा ये हमारा हो गया हमारा प्लस पॉइंट, फिर नेगेटिव, फिर प्लस, फिर नेगेटिव, फिर प्लस, फिर नेगेटिव। तो इस तरह से सीरीज में कनेक्शन करने के बाद में इसको हम इसमें कनेक्शन कर देंगे। तो देखिए इस तरह से हमने कनेक्शन किया हुआ है। जैसा कि आपको जूम करके दिखा देते हैं, जो आपका प्लस है, प्लस इस साइड में देखिए इस साइड में है प्लस, इस साइड है आपका माइनस है। तो माइनस को देखिए इसमें हमारा माइनस गया हुआ है और यहाँ से हमारा प्लस पॉजिटिव यहाँ पे यहाँ पे जुड़ा हुआ है, जो S M D L E D का माइनस प्लस था। तो देखिए अब इसको चेक कर लेते हैं कि किस तरह से ये हमारा काम करता है। तो देखिए इस तरह से ओपन हम इसको लगाते हैं पहले एक बार। तो देख सकते हैं इसमें हमारा आरजीबी कलर भी जल रहा है और ये इसमें हमारा एलईडी भी बन के तैयार है। तो देख सकते हैं इस तरह से आप अपने एलईडी को अपग्रेड कर सकते हैं, जो कि बहुत ही आसानी से। और इसमें एक बात है, आपको इसमें हीट सिंक पेस्ट लगाने की भी ज़रूरत नहीं है, ये आपको आसानी से जल जाएगा दोस्तों। तो I hope दोस्तों इस वीडियो से आपको कुछ ज़रूर सीखने को मिला होगा दोस्तों। आप किसी भी एलईडी को अपग्रेड कर सकते हैं RGB LED में भी। तो इस तरह से आप वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि इस तरह का कंटेंट आपको हर दिन एक वीडियो आपको देते रहेंगे, जो हर एक टॉपिक पे आपको क्या पता आपको किस दिन एक वीडियो आपके काम का मिल जाए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं हमारा वीडियो देखने के लिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।